हेलो एंड welcome. आज की वीडियो में हम बात करेंगे सिक्योर ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस की। हम सब ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं या इंटरनेट यूज़ करते हैं पेमेंट्स के लिए, जैसे कि बिल पेमेंट या बैंक ट्रांजैक्शन। इसलिए यह बहुत ही ज़रूरी है कि हम safe and secure online transaction के बारे में जानें। इस वीडियो में हम कुछ टिप्स और मेथड्स डिस्कस करेंगे जिनका इस्तेमाल करके आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन बिल्कुल सेफ़ तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस होते क्या हैं। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का मतलब होता है इंटरनेट के माध्यम से पैसे को एक से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना या एक खाते से एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन सेफ़ और सेफ़ है और पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, बिल्कुल सुरक्षित है, आप इसका इस्तेमाल पेमेंट के लिए कर सकते हैं। इस वीडियो में हम कुछ टिप्स भी डिस्कस करेंगे, आइए जानते हैं ये टिप्स क्या हैं। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या मनी ट्रांसफ़र के लिए कभी भी पब्लिक वाईफाई या पब्लिक कंप्यूटर का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये एक इजी टारगेट होता है हैकर्स के लिए। क्योंकि अगर आप इसको कंपेयर करें प्राइवेट नेटवर्क से तो ये इतना सिक्योर नहीं होता है, उसमें इतनी सिक्योरिटी फीचर्स नहीं होती। तो आप क्या कर सकते हैं, आप या तो अपने फ़ोन डेटा पे स्विच करिए या वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क का इस्तेमाल करिए। ट्रांजैक्शन के लिए एक strong password और OTP का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि पासवर्ड अगर आपका स्ट्रॉन्ग है, सिक्योर है, तो हैकर्स उसे ईज़िली क्रैक नहीं कर पाएंगे। और OTP हमेशा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ही आता है, जो कि सिर्फ आपके पास होगा। किसी भी अननोन वेबसाइट या अज्ञात वेबसाइट पे क्लिक नहीं करना चाहिए और वहाँ पे पेमेंट करने से बचना चाहिए, क्योंकि वो एक रिस्की ट्रांजैक्शन हो सकता है, क्योंकि आपका, आप किसी अननोन साइट पे क्लिक कर रहे हैं तो आपका सिस्टम इन्फेक्ट होता हो सकता है वायरस से, आपका अकाउंट हैक हो सकता है और आपके बैंक अकाउंट में से हैकर्स पैसे निकाल सकते हैं। हमेशा अपने सिस्टम पे Antivirus और Firewall का इस्तेमाल करिए, जो कि आपकी मदद करता है आपके सिस्टम को किसी भी तरह के हार्मफुल प्रोग्राम्स या मलिशियस प्रोग्राम्स से सिक्योर रखता है, प्रोटेक्टेड रखता है। हमेशा Antivirus को अपडेटेड रखिए, उनको रेगुलरली अपने सिस्टम पे रन करते रहिए ताकि आपका सिस्टम सेफ एंड सिक्योर हो। कभी भी आप पेमेंट कर रहे हैं, third party use payment methods use कर रहे हैं, तो डिजिटल सर्टिफिकेट्स आप चेक कर सकते हैं।
क्योंकि आप जब third party payment method use करते हैं एंड आप डिजिटल सर्टिफिकेट्स चेक करते हैं तो आप श्योर हो जाते हैं कि आपका जो डेटा पास हो रहा है वो इनक्रिप्टेड है and it is safe. Virtual keyboard का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारी बैंकिंग साइट्स हैं जो कि आपको वर्चुअल कीबोर्ड की फैसिलिटी देती हैं। उनको यूज़ जब आप उन पे क्लिक करते हैं, उन कीज़ पे, वर्चुअल कीबोर्ड की कीज़ पे क्लिक करते हैं, तो आपके जो की स्ट्रोक्स हैं वो मैलवेयर्स जो कि मलेशियस प्रोग्राम्स आपके सिस्टम पे अगर होंगे भी तो उसे कैप्चर नहीं कर पाएंगे। जब भी आप किसी वेबसाइट का एड्रेस लिखते हैं तो हमेशा एड्रेस बार पे H T T P S and lock sign, padlock sign का को ज़रूर चेक करिए, क्योंकि अगर वो वहाँ पे नहीं है तो that means आपका कनेक्शन जो है वो सिक्योर नहीं है। सो, हमेशा H T T P S and padlock को चेक करने के बाद ही उस साइट पे आगे बढ़ना चाहिए। आप जो भी पैसे, जो भी कार्ड यूज़ कर रहे हैं या जो भी ऑनलाइन खर्च कर रहे हैं, स्पेंड कर रहे हैं शॉपिंग के लिए या बिल पेमेंट्स के, हमेशा अपने बैंक डिटेल्स में उनको चेक करें, ट्रैक करते रहें। कहीं भी आपको ऐसा लगता है कि ये आपने पेमेंट नहीं किया तो आप हमेशा बैंक को इन्फॉर्म कर सकते हैं, उस कार्ड को ब्लॉक कर सकते हैं एंड ट्रैक कर सकते हैं ये कहाँ कैसे आपका कार्ड या जो भी पेमेंट मेथड आप यूज़ करें वो कैसे इस्तेमाल किया गया है। आप चाहें तो ये भी कर सकते हैं, एक डेडिकेटेड एक कार्ड, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड अलग से रखें जिससे आप ऑनलाइन शॉपिंग या ऑनलाइन पेमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं, जिससे आप ट्रैक हमेशा ट्रैक कर सकते हैं, ईजिली ट्रैक कर सकते हैं कि आपने कहाँ पे वो कार्ड यूज़ किया, कहाँ आपने पैसे खर्च किए हैं। और एक फैसिलिटी और होती है आपके ब्राउज़र्स पे, स्पेशली गूगल क्रोम पे, Private browsing का, जहाँ पे आप अपना ब्राउज़र विंडो को Incoginito mode पे ओपन करिए। Incoginito mode पे ब्राउजिंग करने का फ़ायदा ये होता है कि आपका पासवर्ड, जो भी आप पासवर्ड यूज़ कर रहे हैं उस विंडो पे, वो सेव नहीं होता, जो हिस्ट्री होती है वो नहीं सेव होती और जितने कुकीज़ होते हैं वो क्लियर होते रहते हैं। एक बार ही आपका ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाए, आपने पेमेंट कर लिया, तो हमेशा जो भी वेबसाइट आप यूज़ करें उससे लॉग आउट करें, उस विंडो, ब्राउज़र विंडो को क्लोज़ करिए, ताकि आप श्योर हो जाएं कि आपका जो सेशन था वो कम्प्लीटली फिनिश हो गया है, वो वो सेशन आपका कंप्लीट हो गया है। एक बार आपने ट्रांजैक्शन या पेमेंट कर लिया तो हमेशा ब्राउजिंग हिस्ट्री को क्लियर करिए। ब्राउजिंग हिस्ट्री क्लियर करने से जब आपने जो भी इंफॉर्मेशन उस उस पर्टिकुलर साइट में एंटर की थी, मे बी या लॉगिन आईडी, चाहे आपने पासवर्ड दिया हो या बैंक अकाउंट की कोई डिटेल होगी, वो सब डिलीट, उस ब्राउजिंग हिस्ट्री जब आप क्लियर करेंगे तो वो सब क्लियर हो जाएगी और आपका डेटा सेफ रहेगा, कहीं भी आपकी प्राइवेसी का लॉस नहीं होगा।
ये सारे जो टिप्स हमने डिस्कस किया, अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो आप श्योर हो जाइए कि आपका पैसा, आपने जो भी इंफॉर्मेशन उस पर्टिकुलर साइट पे शेयर करी है दैट इज़ सेफ, वो सेफ एंड सिक्योर है, आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन सिक्योर है। बाकी दूसरी चीज़ें भी हैं जो आप फॉलो कर सकते हैं ताकि आपकी जो भी आप Online Transaction कर रहे हैं वो सेफ एंड सिक्योर हो। होप जो भी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में शेयर की गई आपको यूज़फुल लगी होगी। Stay tuned for upcoming videos and thank you for watching this video.